हेलो स्टूडेंट्स, parabola से ये हमारे पास क्वेश्चन है। Minimum distance between the parabolas y square minus four x minus eight y plus forty equal to zero and x square minus eight x minus four y plus forty equal to zero. तो हमें इन दो parabolas के बीच के जो मिनिमम डिस्टेंस है वो फाइंड करना है। ठीक है, तो अगर इस दोनों parabolas को हम सिंप्लीफाई करें तो ये है y square minus four x minus eight y plus forty equal to zero, ये दूसरा हमारे पास पैराबोला है। ठीक है, अच्छा एक चीज़ आप देखो, ये दोनों parabolas दिखने में एक जैसे लगते हैं। मतलब अगर मैं ये वाले जो पैराबोला है इसमें y को x से रिप्लेस कर दूं और x को y से रिप्लेस कर दूं तो मेरे पास ये एक पैराबोला आ जाएगा। ऐसे ही अगर इसके साथ भी करूं तो मुझे ऐसा पैराबोला मिलेगा। मतलब x और y को रिप्लेस कर दूं तो मुझे ये पैराबोला की अदला बदली हो जाएगी। ठीक है, अब ये चीज़ यहाँ पर समझना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि ज़रा ये देखो आप, x square equal to four a y, जैसे मेरे पास ये एक पैराबोला है और y square equal to four a x, ये हमारे पास दूसरा पैराबोला है। इन दोनों पैराबोला को ज़रा बेहतर तरीके से हम समझ लेते हैं। तो ये जो पैराबोला है ये इसके लिए ये डायग्राम है और ये जो पैराबोला है इसके लिए ये डायग्राम है। ठीक है, अब हो क्या रहा है कि अगर मैं y और x को रिप्लेस कर दूं एक दूसरे से तो इन दोनों parabolas की अदला बदली हो जाएगी। अगर इसमें y को x से और x को y से रिप्लेस कर दूं तो ऐसा पैराबोला मिल जाएगा एंड वाइस वर्सा। तो इसका मतलब ये हो गया कि ये जो दोनों parabolas हैं वो इस लाइन के सिमेट्रिक हैं। देखो मैंने ये लाइन एक ड्रॉ की है, इस लाइन के सिमेट्रिक है। इस लाइन के सिमेट्रिक का मतलब क्या हुआ है कि अगर मैं इसको मिरर अज्यूम करूं, इस इक्वेशन का नाम है y equal to x, ध्यान रखना इसकी बहुत जरूरत पड़ेगी भी। Y equal to x बोला है तो अगर ये y equal to x को मैं मिरर मानूं तो आप देख सकते हो कि ये जो मेरे पास यहां पर ऑब्जेक्ट है इसकी इमेज कुछ ऐसी ये बन रही है। ठीक है, ये मतलब हुआ सिमेट्रिक। ऐसे अगर हमारे पास ये x and y axis है, मैं सर्कल अगर ड्रॉ करता हूं taking origin as the centre, तो यहां पर आप ये देखें कि अगर मैं इसको मिरर मानूं तो इसकी मिरर इमेज ये बन रही है, इसको मिरर मानो तो इसकी मिरर इमेज ये बन रही है। तो यहां पर ये जो सर्कल है ये x and y दोनों एक्सिस के क्या है, सिमेट्रिक है, ये मतलब है इसका।
तो ये दोनों parabolas y equal to x axis के अबाउट सिमेट्रिक है, क्योंकि इन दोनों को रिप्लेस करके ही इन दोनों parabolas की अदला बदली हो रही है। यहां पर भी इस क्वेश्चन में भी यही हो रही है। ठीक हो गया, ये एक चीज आपको समझ में आ गई होगी। अगर मान लो ऐसा कुछ नहीं होता जैसा मैंने समझाया एसिमेट्री, तो हम क्या करते, इन दोनों parabolas को सबसे पहले एक्सिस पे ड्रॉ करते। अब ये हमारे पास जो पैराबोला है, क्या लिखा है ये, वाई स्क्वायर, मैं यहां पर लिखता हूं y square minus four x minus eight y plus forty equal to zero. थोड़ा सिंप्लीफाई करते हैं इसको। ये है y square minus eight y plus sixteen minus sixteen, ये अपनी तरफ से ऐड एंड सेपरेट कर लिया। अब मैं लिख लेता हूं माइनस फोर एक्स और ये मेरे पास है फोर्टी इक्वल टू ज़ीरो। तो इसको मैं लिख लेता हूं, ये हो जाएगा y माइनस फोर का होल स्क्वायर, और इसको वहां ले जाके सॉल्व करूंगा तो मुझे मिलेगा फोर एक्स, ये यहाँ पर माइनस ट्वेंटी फोर। थोड़ा सा और सिंप्लीफाई कर लेते हैं तो y माइनस फोर का whole square equal to four x minus six. ठीक है, जो हमारे पास दूसरी पैराबोलिक इक्वेशन है ये भी बिल्कुल ऐसी ही मिलेगी, अंतर इतना होगा कि x को y की जगह आपको रख देना है, ये कुछ ऐसा मिला। अब मैं क्या करता हूं, इन दोनों ही parabolas को कोऑर्डिनेट एक्सिस पे मैं ड्रॉ करता हूं। तो स्टूडेंट्स, ये मैंने कोऑर्डिनेट एक्सिस ड्रॉ कर ली है, ये बिल्कुल मैंने स्केल का यूज करके बनाया है ताकि आपको प्रॉपरली ये समझ में आ जाए। तो सबसे पहले y माइनस फोर का स्क्वायर है equal to four x minus six है ना। अब इससे पहले मुझे वर्टेक्स फाइंड करने पड़ेंगे। ऑब्वियसली ये जो पैराबोलिक इक्वेशन है ये y square equal to four a x की फॉर्म में है, जिसका एक्सिस होता है एक्स एक्सिस। तो इसके पहले वर्टेक्स फाइंड करने पड़ेंगे, तो इसके वर्टेक्स होंगे सिक्स कॉमा फोर, जो कि हमें ये पॉइंट मिलेगा। तो इस पॉइंट को वर्टेक्स मानकर अगर मैं इस पैराबोला के लिए x, इसका जो एक्सिस होगा वो क्या होगा, y इक्वल टू फोर। तो y इक्वल टू फोर को इसका एक्सिस मानकर अगर ड्रॉ करूं तो ये कुछ ऐसा बनेगा। ठीक हो गया। अब इसके लिए आते हैं, तो इस पैराबोला का जो वर्टेक्स होगा वो होगा फोर कॉमा सिक्स, जो कि ये वाला पॉइंट है, और इसका जो एक्सिस होगा वो होगा x इक्वल टू फोर, जो कि मैंने ये बनाया है। एक्सिस कैसे निकालते हैं अगर ये समझना है तो सिंपल है, ऐसा कुछ नहीं है। देखो जैसे ये वाला पैराबोला मैं सिंपल समझाता हूँ, ये पैराबोला बनाना है, ये तो आपको पता ही है इस पैराबोला का ये डायग्राम बनेगा। तो इसको बोलेंगे इस पैराबोला का एक्सिस, और इसकी इक्वेशन होती है y इक्वल टू जीरो। तो ऐसे समझो जो स्क्वायर वाला होता है वही पैराबोला का इक्वेशन, वही पैराबोला की एक्सिस बताता है। तो इस वाले पैराबोला में ये स्क्वायर में ये है ना, तो ये पैराबोला का एक्सिस बताएगा, मतलब x minus four equal to zero या फिर x इक्वल टू फोर। तो ये रहा x इक्वल टू फोर, तो इसका ये हो गया वर्टेक्स, और तो ये पैराबोला मैंने ऐसे बना लिया।
ठीक हो गया। वैसे तो यहाँ डायग्राम में आपको बेहतर समझ में आ गया होगा क्योंकि आपको चीज़ें समझ में आ गए होंगे यहाँ से। अब हमें क्या करना है, क्योंकि मैं आपको स्टार्टिंग में बता दिया था कि जो y इक्वल टू एक्स है, ठीक है, ये दोनों ही उसके सिमेट्रिक हैं। इसका मतलब क्या है, ये मैं y इक्वल टू ये y इक्वल टू एक्स को मैं ड्रॉ कर रहा हूं यहां पर, तो आपको दिख रहा होगा कि y इक्वल टू एक्स जो है इन दोनों को कट नहीं कर रहा है। यहां पर तो कट कर रहा था, यहां पर कट नहीं कर रहा। अब क्योंकि डायग्राम बनाने में अगर टाइम वेस्ट नहीं करना है और आपको सिंपली चेक करना है कि y इक्वल टू एक्स इनको कट कर रहा है या नहीं कर रहा है, तो सिंपल सी बात है, y इक्वल टू एक्स को इन दोनों इक्वेशन में, दोनों पैराबोलिक इक्वेशन में से किसी भी इक्वेशन में पुट करो और डिस्क्रिमिनेंट निकाल कर चेक करो कि वो इंटरसेक्ट कर रहा है या नहीं कर रहा है। डिस्क्रिमिनेंट अगर नेगेटिव आया तो इसका मतलब नहीं कर रहा है। ठीक हो गया, तो ऐसा कुछ आएगा अगर डायग्राम बनाने में टाइम वेस्ट नहीं करना है। तो ये तो मैंने बना लिया y इक्वल टू एक्स को, तो ये दोनों y इक्वल टू एक्स के सिमेट्रिक है। अब क्वेश्चन में ये कहा था कि हमें इन दोनों के बीच का जो मिनिमम डिस्टेंस है वो फाइंड करना है, तो पॉसिबल नहीं था हमारे पास, क्योंकि कौन सा पॉइंट यहां से ले, कौन सा पॉइंट यहां से ले। तो हमने क्या कर दिया, ये एक लाइन बना ली, इस पर हम एक ऐसा पॉइंट फाइंड कर लेते हैं जो इसके पैरेलल होगा। ऑब्वियसली जब दो लाइंस पैरेलल होती हैं तो उनके बीच शॉर्टेस्ट डिस्टेंस निकालना हमारे लिए आसान होता है। ऐसा ही हम इसके साथ भी करेंगे। तो हमने जो लाइन ड्रॉ कर ली है y इक्वल टू एक्स, जिसके अबाउट ये दोनों पैराबोला सिमेट्रिक थे, तो मुझे अब क्या करना है, सपोज मैं ये वाला पैराबोला ले रहा हूं, तो इस पैराबोला में एक ऐसा पॉइंट फाइंड करना है, एक ऐसा टेंजेंट ड्रॉ करना है जो इसके क्या हो, पैरेलल हो। कैसे करेंगे, सबसे पहले इस वाली पैराबोला की इक्वेशन हमने ये की थी, है ना, तो ये कहां से आया था हमारे पास, ये था हमारे पास दूसरी इक्वेशन थी, ये है। इसको मैं फिर से लिख लेता हूं, x square minus eight x minus four y, यहां पर मैं लिख लेता हूं x square minus eight x, x square minus eight x minus four y plus forty equal to zero. तो इस वाले पैराबोला की ये इक्वेशन है। अब मुझे क्या करना है, मुझे इसका एक टेंजेंट फाइंड करना है। तो टेंजेंट फाइंड करना है तो उसके लिए हम क्या कर लेते हैं, मैं आपको सिंपली बताता हूं। टेंजेंट फाइंड करने के लिए मुझे यहां पर एक पॉइंट का पता होना जरूरी है। कैसे फाइंड करूंगा, तो पहले मैं क्या कर लेता हूं, इसको डिफ्रेंशिएट कर लेता हूं। अगर डिफ्रेंशिएशन आपको आता है तो एक्स स्क्वायर का डिफ्रेंशिएशन है टू एक्स, इसका हो जाएगा एट, इसका हो जाएगा minus four d y by d x और इसका हो जाएगा ज़ीरो। ठीक हो गया। यहां से अगर मैं d y by d x की वैल्यू निकालूं, d y by d x, तो ये कुछ ऐसा मिलेगा two x minus eight over four. ठीक हो गया। तो ये d y by d x को क्या बोलते हैं हम, स्लोप, स्लोप बोलते हैं। तो जब किसी कर्व की इक्वेशन को डिफ्रेंशिएट करते हो तो आपको d y by d x मिलता है और d y d x बताता है उस स्लोप के किसी एक पॉइंट का सॉरी उस पैराबोला या उस कर्व के किसी एक पॉइंट का स्लोप। अब अगर आपको पता है इस पॉइंट पे मुझे एक ऐसा पॉइंट चाहिए, मान लो ये है पॉइंट, और इस पे अगर मैं कोई टेंजेंट ड्रॉ करूं तो वो इसके पैरेलल होना चाहिए। अगर इसके पैरेलल माना चाहे तो इन दोनों का स्लोप क्या होगा बराबर, इसका स्लोप क्या होगा आपका one, y equal to x का स्लोप कितना होता है वन। तो अगर मुझे एक ऐसा पॉइंट मिल जाए जिस पे मैं टेंजेंट ड्रॉ करूं और इस टेंजेंट का स्लोप इसके बराबर हो, तो इस टेंजेंट का स्लोप अगर मैं इसको मान लूं तो, और इसको अगर मैं वन के बराबर रख दूं तो, और इसको सॉल्व करूं तो टू एक्स बराबर आ जाएगा मेरे पास ट्वेल्व, और x की वैल्यू यहां पर कितनी आ जाएगी सिक्स। इसका मतलब है इस पॉइंट पर x की वैल्यू मेरे पास कितनी आ गई है सिक्स। अब यहां पर हमारे पास ये है x square minus eight x minus four y plus forty. इसमें x की जगह सिक्स पुट कर लेते हैं और देखते हैं हमारे पास क्या आता है। ये तो हमारे पास हो गया थर्टी सिक्स, सिक्स एट ज़ा कितना हो गया forty eight, minus four y plus forty हो गया। अ, अब इसको सॉल्व करते हैं, जैसे यहाँ पर इन दोनों को माइनस किया तो माइनस एट आ गया, थर्टी सिक्स माइनस एट तो हो गया हमारे पास ट्वेंटी एट, तो हमारे पास आ गया y equal to twenty eight by four, four six twenty four, तो सिक्स आ रहा है हमारे पास। ठीक है, तो ये चेक करेंगे, इसमें x की वैल्यू सिक्स आ रही है और y की वैल्यू भी हमारे पास सिक्स आ रही है। इसका मतलब है इस पॉइंट के कोऑर्डिनेट्स हमारे पास सिक्स कॉमा सिक्स आएंगे। अ, नहीं, मेरे ख्याल से यहाँ पर ये सेवन होना चाहिए ना, सेवन ज़ा ट्वेंटी एट है ना, six seven four four seven twenty eight होता है। तो हमारे पास ये जो पॉइंट है इसके कोऑर्डिनेट आ गए हैं सिक्स कॉमा सेवन। समझ में आ गया? तो सिक्स कॉमा सेवन यहाँ से मिल गया हमें वो पॉइंट। ऐसे अगर इसके लिए करें तो ऑब्वियसली इसके अबाउट सिमेट्रिक है, तो इसकी मिरर इमेज इसमें क्या होगी, ध्यान रख, सिंपल सी बात है, ये तो मिरर की तरह काम कर रहा है। अगर मुझे इसमें भी एक पॉइंट मिल जाए तो ये अगर मिरर की तरह काम करता है, जिसको मैं सिमेट्रिक एक्सिस कहता हूं, तो सिक्स कॉमा सेवन की मिरर इमेज इसमें क्या होगी, सेवन कॉमा सिक्स ना, तो ये आ गया हमारे पास सेवन कॉमा सिक्स। बस अब आपको क्या करना है, इनके बीच का डिस्टेंस फाइंड करना है। तो सिक्स कॉमा सेवन और सेवन कॉमा सिक्स इनके बीच का डिस्टेंस फाइंड करेंगे तो हमारे पास आंसर आएगा रूट टू। या आप ये सॉल्व करके खुद देख सकते हैं, अ, क्या हमारे पास आंसर मैच कर रहा है। हाँ देखिए रूट टू आ रहा है। ठीक है, सोल्यूशन थोड़ा सा लेंथी हो गया, पर ये सोल्यूशन समझाने के पर्पस पे इतना लेंथी हुआ है, नहीं तो अगर प्रैक्टिस में होंगे तो आपके लिए ये चीज़ें फटाफट हो जाएंगी। I hope कि आपको ये सोल्यूशन समझ में आया होगा। सोल्यूशन समझ में आया है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करें। Thanks for watching.